दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों टीजीटी पीजीटी भारतीय इतिहास रिमाइंडर श्रृंखला में इस वीडियो में प्रस्तुत है मध्यकालीन भारत के अंतर्गत mughal kaal से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का वन लाइनर Revision Notes, जो आपके आगामी परीक्षाओं जैसे TGT PGT LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और नेट जेआरएफ के लिए बहुत ही उपयोगी है। इस वीडियो में हम भारत में मुगल वंश के संस्थापक बाबर तथा हुमायूं एवं अकबर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं मध्यकालीन भारत के अंतर्गत mughal kaal से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का वन लाइनर Revision Notes. पहला प्रश्न है दोस्तों, बाबर ने अपना वंश जोड़ा था किससे? तो उत्तर है पिता के वंश से तैमूर और माता के वंश से चंगेज खान से बाबर ने अपना वंश जोड़ा था। दोस्तों आप जान लीजिए कि फरवरी चौदह सौ तिरासी में फरगना के एक छोटे से राज्य में जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर का जन्म हुआ। वो पितृवंश की ओर से तैमूर का पांचवा वंशज और मातृवंश की ओर से चंगेज खां का चौदहवां वंशज था। अगला प्रश्न है, खानजादा बेगम बहन थी किसकी? तो उत्तर है खानजादा बेगम बाबर की बहन थी। खानजादा बेगम तैमूर राजकुमारी थी। वो उमर शेख मिर्जा की बड़ी पुत्री थी और ये बाबर की बड़ी बहन थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाबर की माता का नाम क्या था? तो उत्तर है कुतलुग निगार खानम। दोस्तों आप जान लीजिए जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर का जन्म चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी को फरगना में एक छोटे से जो है राज्य में हुआ था और उसके पिता का नाम उमर शेख मिर्जा द्वितीय और माता का नाम कुतलुग निगार खानम था। अगला प्रश्न है, बाबर के पिता कौन थे? तो बाबर के पिता उमर शेख मिर्जा द्वितीय थे। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसमें पूछा गया है पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था कब? तो उत्तर है पंद्रह सौ छब्बीस में। डेट अगर जो पूछा जाए तो आपको याद रखना चाहिए कि पानीपत का प्रथम युद्ध इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। बाबर के पास विशिष्ट सुविधाएं थी, उसके तोपखाने ने इस युद्ध में आश्चर्यजनक कार्य किया। इब्राहिम लोदी की सेना संख्या में अधिक होते हुए भी पराजित हुई और इब्राहिम लोदी रण क्षेत्र में मारा गया। फलस्वरूप दिल्ली और आगरा पर बाबर का अधिकार हो गया था। सत्ताईस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को बाबर ने अपने आप को बादशाह घोषित कर भारत में मुगल साम्राज्य की नींव डाली। बाबर ने तुलगमा युद्ध नीति का प्रयोग किया और दोस्तों, तुलगमा युद्ध नीति का प्रयोग पानीपत के प्रथम युद्ध में ही बाबर द्वारा किया गया था और इस युद्ध में बाबर की सफलता का सबसे मुख्य कारण उसका विशाल तोपखाना था, जिसका नेतृत्व उस्ताद अली कुली नामक व्यक्ति कर रहा था। बंदूकचियों का नेतृत्व मुस्तफ़ा कर रहा था और इस विजय के उपलक्ष्य में बाबर ने हुमायूं और अन्य अधिकारियों को पुरस्कार स्वरूप धनराशि और जागीरें प्रदान की और बाबर की उदारता के कारण लोगों ने उसे कलंदर की उपाधि दी थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा गया था किसके बीच? तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। कलंदर की उपाधि किसे प्राप्त थी? तो बाबर को कलंदर की उपाधि प्राप्त थी। पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का द्वितीय युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध और खानवा के युद्ध में से पहली बार तोपखाने का प्रयोग कब किया गया था? तो उत्तर है पानीपत के प्रथम युद्ध 1526 में पहली बार तोपखाने का प्रयोग बाबर ने किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, शेरशाह सूरी ने मुगलों की ओर से भाग लिया था किस युद्ध में? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, शेरशाह सूरी ने मुगलों की ओर से किस युद्ध में भाग लिया था? तो उत्तर है दोस्तों, शेरशाह सूरी ने मुगलों की ओर से चंदेरी के युद्ध में भाग लिया था और शेरशाह ने सबसे पहले मेदिनी राय के विरुद्ध चंदेरी का युद्ध जो 1528 में हुआ था, इसमें मुगलों की ओर से भाग लिया। खानवा के बाद बाबर ने चंदेरी के शासक मेदिनी राय पर आक्रमण करके 1528 में उसे पराजित कर दिया था। चंदेरी व्यापार और राजनीति दोनों दृष्टि से महत्वपूर्ण था। चंदेरी की लूट में उसे अपार धन की प्राप्त हुई और इसी युद्ध में शेरशाह सूरी बाबर की तरफ से लड़ा था। अगला प्रश्न है दोस्तों, चंदेरी का युद्ध कब हुआ था? तो 1528 में। अगला प्रश्न देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, घाघरा का युद्ध हुआ था कब? तो याद रखिएगा, घाघरा का युद्ध 1529 में। घाघरा का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो बाबर और महमूद लोदी के मध्य दोस्तों घाघरा का युद्ध लड़ा गया था। तो याद रखिएगा, घाघरा का युद्ध 1529 में बाबर और अफगान शासक महमूद लोदी के बीच लड़ा गया था। चौसा का युद्ध कब हुआ था? तो 1539 में। बाबर ने राणा सांगा को पराजित किया था किस युद्ध में? तो सही उत्तर है खानवा के युद्ध में। दोस्तों बाबर ने खानवा के युद्ध में जिहाद की घोषणा की थी और खानवा का युद्ध 16 मार्च 1527 को बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था। इस युद्ध में राणा सांगा पराजित हुआ और इसी युद्ध में विजयश्री मिलने के उपरांत बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी।
अगला प्रश्न है दोस्तों, खानवा का युद्ध हुआ था कब? तो 1527 में खानवा का युद्ध हुआ था। बाबर ने जेहाद की घोषणा किस युद्ध में की थी? तो खानवा के युद्ध में दोस्तों बाबर ने जेहाद की घोषणा की थी। खानवा के युद्ध में विजयश्री मिलने के उपरांत बाबर ने कौन सी उपाधि धारण की थी? तो गाजी की उपाधि धारण की थी खानवा के युद्ध में विजय मिलने के बाद बाबर ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में मुगल साम्राज्य की नींव किसने डाली थी? तो याद रखिएगा, भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक या इसकी नींव बाबर ने डाली थी। बाबर का पूरा नाम क्या था? तो जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर, ये बाबर का पूरा नाम था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बादशाह का विरुद्ध धारण करने वाला पहला मुगल शासक कौन था? तो बादशाह की उपाधि धारण करने वाला बाबर पहला मुगल शासक था। देखिए, चगताई तुर्क शासन भारत में जाना जाता है किस रूप में? तो आप जान लीजिए दोस्तों, चगताई तुर्क जो है शासन, ये भारत में मुगल शासन के नाम से जाना जाता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण शासक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। मुगल शासक वास्तव में तुर्कों की चगताई नामक शाखा से थे और इस शाखा का नाम प्रसिद्ध मंगोल नेता चंगेज खां के द्वितीय पुत्र के नाम पर पड़ा था, जिसके अधिकार में मध्य एशिया और तुर्कों का देश तुर्किस्तान था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो उत्तर है, बाबर की मृत्यु दोस्तों आगरा में हुई थी। लेकिन महत्वपूर्ण प्रश्न ये है कि बाबर को दफनाया कहाँ गया था? तो 26 दिसंबर 1530 को मृत्यु के बाद बाबर को आगरा में दफनाया गया, लेकिन बाद में शेरशाह के शासनकाल में उसकी अस्थियों को उसकी विधवा पत्नी मुबारक यूसुफजई काबुल ले गई, जहां उसे एक उद्यान में दफना दिया गया था। आइए कुछ महत्वपूर्ण परीक्षोपयोगी प्रश्नों को देखते हैं जो परीक्षाओं की दृष्टि से अति संभावित और महत्वपूर्ण हैं। यहाँ पर देखिए, बाबर के आक्रमण के समय विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? तो कृष्णदेव राय था। बाबर की आत्मकथा क्या है? तो ये बाबरनामा। दोस्तों, बाबर की आत्मकथा जो है वो बाबरनामा है। बाबरनामा में बाबर ने समकालीन भारत का सबसे शक्तिशाली राजा किसे कहा है? तो उत्तर है कृष्णदेव राय को। दोस्तों, ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप जान लीजिए कि बाबरनामा जो कि बाबर की आत्मकथा है, उसमें बाबर ने समकालीन भारत का सबसे शक्तिशाली शासक कृष्णदेव राय को कहा है। अब देखिए, यहाँ पर बाबर का ध्यान इस तथ्य की ओर आकर्षित किया कि सिकंदर लोदी के काल में हिंदुओं ने फारसी सीखी और उन्हें बड़ी संख्या में विभिन्न पदों पर नियुक्त किया गया। तो ये था शेख अब्दुल कद्दूस गंगोही। दोस्तों, आप जान लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि शेख अब्दुल कद्दूस गंगोही ने बाबर का ध्यान इस तथ्य की ओर दिलाया कि सिकंदर लोदी के काल में हिंदुओं ने फारसी सीखी और उन्हें बड़ी संख्या में विभिन्न पदों पर नियुक्त किया गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह मुगल शासक जिसने बयाना और धौलपुर के मध्य चंबल घाटी में ग्रामीणों को खजूर ताड़ की शराब इकट्ठा करते देखा और इसको तथा ताड़ी को निकालने की विधि का वर्णन किया, तो ये बाबर ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाबर की नानी जो यूनुस खान मुगल की पत्नी थी, जिन्होंने बाबर के पिता की मृत्यु के पश्चात अपने पोते के लिए हर तरह का प्रबंध किया और षड्यंत्रकारियों को दबाया, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम याद रखिएगा ईशान दौलत बेगम। दोस्तों ईशान दौलत बेगम ये बाबर की नानी थी, यूनुस खान मुगल की पत्नी थी और इन्होंने बाबर के पिता की मृत्यु के बाद अपने पोते के लिए हर तरह का प्रबंध किया और षड्यंत्रकारियों को दबाया। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर काल में मुगल शाहजादों और शाहजादियों की शिक्षा की स्थिति के बारे में किसने लिखा है? तो फादर मोनसरेट ने लिखा है अकबर के काल में मुगल शाहजादों और शाहजादियों की शिक्षा स्थिति के बारे में। अब आइए दोस्तों बाबर के पुत्र हुमायूं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। देखिए पहला प्रश्न है कि हुमायूं का मकबरा स्थित है कहाँ पर? तो याद रखिएगा दिल्ली में हुमायूं का मकबरा है। हुमायूं के मकबरे का निर्माण दिल्ली के दीनपनाह में हुमायूं की पत्नी हाजी बेगम द्वारा 1564 में करवाया गया था और इस मकबरे का नक्शा मीरक मिर्जा गयास, जो कि ईरानी वास्तुकार था, उसने तैयार किया था। हुमायूं के मकबरे का नक्शा किसने तैयार किया? मीरक मिर्जा गयास, एक ईरानी वास्तुकार ने हुमायूं के मकबरे का नक्शा तैयार किया था। अगला प्रश्न है देवरा का युद्ध कब हुआ था? तो उत्तर है 1532 में। दोस्तों देवरा का युद्ध जो है वो 1532 में हुआ था। और आप जान लीजिए कि हुमायूं ने शेर खां के विरुद्ध निर्णायक युद्ध कौन सा लड़ा था? तो ये था बिलग्राम यानी कन्नौज का युद्ध। दोस्तों 17 मई 1540 को कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध हुमायूं और शेर खां के मध्य निर्णायक हुआ। यहाँ हुमायूं पराजित हुआ और वहाँ से भागकर आगरा गया, फिर वहाँ से लाहौर चला गया। शेरशाह ने आगरा और दिल्ली पर अधिकार कर लिया और मुगलों से उत्तर भारत की राजसत्ता छीन ली थी। अगला प्रश्न है बिलग्राम या जो कन्नौज का युद्ध था वो कब हुआ था? तो 1540 में। चौसा का युद्ध किसके बीच लड़ा गया? दोस्तों शेरशाह और हुमायूं के बीच चौसा का युद्ध लड़ा गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए हुमायूं जीवन भर लुढ़कता रहा और लुढ़क कर ही इस जीवन से मुक्त हो गया, ये कथन किसका है? तो प्रसिद्ध इतिहासकार स्टैनले लेनपूल का कथन है कि हुमायूं जीवन भर लुढ़कता रहा और लुढ़क कर ही इस जीवन से मुक्त हो गया।
अगला प्रश्न है, सरहिंद का युद्ध लड़ा गया था कब? तो 1555 में। दोस्तों, हुमायूं और बैरम खां के नेतृत्व में 22 जून 1555 को मुगलों और अफगानों के बीच सरहिंद नामक स्थान पर युद्ध हुआ, जिसमें अफगान सेना का नेतृत्व सिकंदर शाह सूर ने किया और सरहिंद के युद्ध में पराजय के साथ ही भारत में अफगानों की सत्ता का अंत हो गया और मुगलों की सत्ता पुनः स्थापित हुई। 23 जुलाई 1555 को दिल्ली में प्रवेश किया हुमायूं ने और दूसरी बार मुगल साम्राज्य की स्थापना की। दोस्तों, हुमायूं एकमात्र मुगल शासक था जिसने अपने भाइयों में साम्राज्य का विभाजन किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हुमायूं ने 1555 में दिल्ली पर फिर से अधिकार किया था किसको हराकर? तो अफगान शासक सिकंदर शाह। दोस्तों, सिकंदर शाह सूर को हराकर हुमायूं ने 1555 में दिल्ली पर पुनः अधिकार किया था। मुगल शासकों में एकमात्र शासक जिसने अपने भाइयों में साम्राज्य का विभाजन किया तो ये हुमायूं था और उसने अपने पिता की इच्छानुसार अस्करी को संभल, हिंदाल को अलवर और कामरान को काबुल और कांधार का प्रांत दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाबर, हुमायूं, अकबर और जहांगीर में से वह जो दो बार गद्दी पर बैठा था तो हुमायूं। दोस्तों, हुमायूं जो है वो दूसरी बार गद्दी पर बैठा था, यानी दो बार दिल्ली की सत्ता पे बैठा था, काबिज हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हुमायूं को आश्रय देने वाला साफाविद शासक कौन था? तो यह था शाह तहमास्प प्रथम। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। 1543 में हुमायूं ईरान पहुंचा। ईरान के शाह तहमास्प प्रथम यानी साहा साफाविद वंश का दूसरा शासक, इसका शासनकाल 1524 से 1576 ईस्वी था। इसने सम्मानपूर्वक उसका स्वागत किया। शाह तहमास्प सिया मत का था और शाह तहमास्प और हुमायूं में एक समझौता हुआ, जिसके अनुसार शाह तहमास्प हुमायूं को सहायता देने का वचन दिया। इस सहायता के लिए हुमायूं ने शाह को कंधार प्रदान करने और उसकी भतीजी से विवाह करने का वचन दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हुमायूं ने श्रेष्ठ इतिहासकार की उपाधि से किसे सम्मानित किया था? तो उत्तर है ख्वांदा मीर को। दोस्तों, ख्वांदा मीर की हुमायूं नामा, जिसे कानून हुमायूनी भी कहा जाता है, इसके लेखक ख्वांदा मीर को हुमायूं ने अमीर ए अखबार या श्रेष्ठ इतिहासकार की उपाधि से सम्मानित किया था। हुमायूं के बाद आइए mughal kaal के महत्वपूर्ण काल अकबर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न है दोस्तों, अकबर के समय मालवा विजय के लिए उत्तरदायी कौन था? तो ये था अब्दुल्ला खां उज़्बेक। दोस्तों, पंद्रह में मालवा का सूबेदार मुल्ला पीर मोहम्मद था और दक्षिण भारत के शासकों की सहायता लेकर बाज बहादुर ने मालवा पर आक्रमण किया और पीर मोहम्मद की मृत्यु के बाद मालवा पर पुनः बाज बहादुर का अधिकार हो गया। लेकिन अकबर ने अब्दुल्ला खान उज़्बेक के नेतृत्व में एक मुगल सेना मालवा को जीतने के लिए भेजा, जिसने बाज बहादुर को परास्त करके मालवा अपने अधीन कर लिया। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर ने बड़ी संख्या में काजियों को अशांति फैलाने और विद्रोह भड़काने के लिए देश निकाले का आदेश कब दिया था? तो 1580 ईस्वी में। और अगला प्रश्न है, अकबर के खिलाफ फतवा जारी करने वाला जौनपुर का काजी कौन था? तो ये था मुल्ला यजदी। ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। जौनपुर के काजी मुल्ला यजदी ने अकबर के खिलाफ फतवा जारी किया। अकबर ने इनको मरवा दिया और विद्रोह को सफलतापूर्वक दबा दिया था। 1580 में अकबर ने बड़ी संख्या में काजियों को अशांति फैलाने और विद्रोह भड़काने के लिए मारने और देश से निकालने का आदेश दिया। इस वर्ष पूर्वी भारत में विद्रोह हुआ था, जिसका कारण जागीरदारों को दाग व्यवस्था का सख्ती से पालन कराना था। इस असंतोष को कुछ काजियों और उलेमाओं ने हवा दी, जो कि अकबर के उदार विचारों से प्रसन्न नहीं थे। इन्होंने काबुल के सुल्तान मिर्जा हकीम को अपना बादशाह घोषित किया और जौनपुर के काजी मुल्ला यजदी ने अकबर के खिलाफ फतवा जारी किया। अकबर ने इन दोनों को मरवा दिया और इस विद्रोह को सफलतापूर्वक दबा दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर के काल में मदरसे में पढ़ाने वाले पाठ्यक्रम को संशोधित किया था किसने? तो फतुल्लाह शिराजी ने। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। मीर फतुल्लाह शिराजी के सुझाव पर अकबर ने मदरसे में पढ़ाए जाने वाले पाठ्यक्रम में संशोधन किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, Thomas Stephens, Ralph Finch, captain Hawkins और जॉन मिडिलहान में से पश्चिमी भारत आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? तो ये था थॉमस स्टीफेंस। दोस्तों पश्चिमी भारत आने वाला पहला अंग्रेज थॉमस स्टीफेंस था। ये एक अंग्रेज जेसुइट पुजारी, मिशनरी, लेखक और भाषाविद था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर के समय गोंडवाना अभियान का नायक कौन था? तो उत्तर है आसफ खां। गोंडवाना का हिंदू राज्य वर्तमान मध्य प्रदेश के उत्तरी जिलों से लेकर दक्षिण भारत की सीमा तक फैला था। वहाँ का शासक वीर नारायण था, लेकिन उसके वयस्क हो जाने के बाद भी उसकी माता दुर्गावती उसके संरक्षक के रूप में शासन की देखभाल कर रही थी। अकबर ने आसफ खां को गोंडवाना विजय के लिए नियुक्त किया। रानी दुर्गावती ने मुगलों की विशाल सेना का मुकाबला किया। वीर नारायण के घायल हो जाने के कारण युद्ध से हटना पड़ा और रानी दुर्गावती भी तीरों से घायल हो गईं और वहीं पर अपनी छाती में कटार भोंककर आत्महत्या कर ली थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी में इबादत खाने की स्थापना कब करवाई गई? तो ये वर्ष याद रखिएगा 1575 में। दोस्तों 1575 ईस्वी में अकबर ने फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना यानी प्रार्थना स्थल की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, आयशा सुल्तान बेगम, बख्तुन्निसा बेगम, खूब निगार खानम और शहरा बानू बेगम में से अकबर ने काबुल का गवर्नर नियुक्त किया था किसको? तो बख्तुन्निसा बेगम को अकबर ने दोस्तों काबुल का गवर्नर नियुक्त किया था। और 1581 में अकबर ने काबुल पर धावा बोला और उसे अपनी बहन बख्तुन्निसा बेगम जो ख्वाजा हसन की पत्नी थी उसको दे दिया, लेकिन राजनीतिक प्रयोजन से हाकिम मिर्जा को पुनः कार्यभार सौंप दिया गया। कि सारी राजाज्ञाएं सुल्तान की बहन के नाम से ही जारी की जाती थीं, लेकिन जो है हाकिम मिर्जा इस राज्य पर पुनः शासन कर रहा था। अगला प्रश्न है दोस्तों, Ralph Finch, Thomas Roe, Thomas Edward और जॉन मिडल में से सर्वप्रथम अकबर से गुजरात में व्यापार करने का फरमान किसने प्राप्त किया था? तो उत्तर है जॉन मिल्डेनहॉल ने। दोस्तों 1599 से 1606 ईस्वी में जॉन मिल्डेनहॉल नामक ब्रिटिश यात्री थल मार्ग से भारत मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल में भारत आया, जिसने सबसे पहले अकबर से गुजरात में व्यापार करने का फरमान प्राप्त किया था। अगला प्रश्न है, अकबर के पुत्र शाहजादा मुराद की मृत्यु कैसे हुई थी? तो अत्यधिक मद्यपान करने से। अकबर के पुत्र शाहजादा मुराद की मृत्यु अत्यधिक मद्यपान से हुई थी। अकबर के तीन पुत्रों में दो पुत्र मुराद और दानियाल की मृत्यु उसके जीवन काल में ही हो गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर और राणा प्रताप के बीच प्रसिद्ध हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो ये 1576 में। दोस्तों हल्दी घाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य राणा प्रताप को अपने अधीन लाना था। अकबर ने अप्रैल 1576 में मान सिंह के नेतृत्व में 5000 सैनिकों को राणा प्रताप के विरुद्ध भेजा। मान सिंह मंडलगढ़ के मार्ग से होता हुआ गोगुंडागढ़ से 14 मील दूर हल्दी घाटी दर्रे के निकट पहुंचा। राणा प्रताप भी मुगल सेना का सामना करने के लिए पहाड़ियों से उतर आया। जो युद्ध हुआ वो हल्दी घाटी युद्ध के नाम से प्रसिद्ध है, जिसमें राणा पराजित हुआ और उसे अरावली की पहाड़ियों में शरण लेनी पड़ी थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर को इस्लाम का शत्रु किसने कहा था? तो इतिहासकार बदायूनी ने। दोस्तों बदायूनी अकबर की धार्मिक नीति का कटु आलोचक था। उसने अपनी पुस्तक मुंतखब उल तवारीख में अकबर के धार्मिक नीति की कटु आलोचना की और अबुल फजल को अकबर का चापलूस बताया। बदायूनी ने अकबर को इस्लाम का शत्रु बताते हुए उसके इस्लाम विरोधी कार्यों की एक लंबी सूची तैयार की थी। अब्दुल कादिर बदायूनी का जन्म 1540 में हुआ था और बादशाह अकबर की कटु आलोचना करने के कारण अकबर के जीवन काल में इसके ग्रंथ को छिपा कर रखा गया था और जहांगीर के राज्यारोहण के बाद इस ग्रंथ को प्रकाशित किया गया।
अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर ने जजिया कर कब समाप्त किया था? तो उत्तर है 1564 में। दोस्तों, मुगल शासन व्यवस्था को व्यवस्थित रूप से स्थापित करने का श्रेय अकबर को है और उसकी केंद्रीय शासन व्यवस्था और बादशाह के पद और अधिकारों और कर्तव्यों की व्याख्या, उसके प्रांतीय शासन, लगान व्यवस्था, मुद्रा व्यवस्था, मनसबदारी आदि को उसके समय में सफलता मिली और उसके उत्तराधिकारियों के लिए आधार बनी। अकबर पहला मुस्लिम शासक था जिसने हिंदू और मुसलमानों को निकट लाने का प्रयास किया। पंद्रह सौ बासठ में उसने दास प्रथा, पंद्रह सौ तिरसठ में तीर्थ यात्रा कर और पंद्रह सौ चौंसठ में जजिया कर को समाप्त किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर ने दीन ए इलाही की स्थापना कब की थी? ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। अकबर ने दीन ए इलाही की स्थापना कब की थी? तो उत्तर है पंद्रह सौ बयासी में। वह इतिहासकार जिसके अनुसार दीन ए इलाही एक धर्म था, तो उत्तर है अब्दुल कादिर बदायूनी। दोस्तों, अब्दुल कादिर बदायूनी के अनुसार दीन ए इलाही एक धर्म था और अकबर द्वारा पंद्रह सौ बयासी में तौहीद ए इलाही या दीन ए इलाही की स्थापना की गई। दीन ए इलाही सूफी सर्वेश्वरवाद पर आधारित एक विचार पद्धति थी और इस नवीन संप्रदाय को धर्म की संज्ञा देने वाला पहला इतिहासकार अब्दुल कादिर बदायूनी है और हिंदुओं में केवल बीरबल ने दीन ए इलाही धर्म को स्वीकार किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, राठौर, चौहान, कछवाहा और सिसोदिया में से अकबर के साथ वैवाहिक गठबंधन बनाने वाला पहला कबीला कौन था? तो ये था कछवाहा। दोस्तों देखिए, कछवाहों ने जो है अकबर के साथ सबसे पहले वैवाहिक संबंध बनाए थे। हरखाबाई किसकी पुत्री थी? तो उत्तर है दोस्तों, हरखाबाई जो है ये भारमल की पुत्री थी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, अकबर के साथ वैवाहिक गठबंधन बनाने वाला पहला कबीला कछवाहा था। भारमल ने व्यक्तिगत रूप से अकबर से मिलकर उसके प्रति अपना सम्मान प्रकट किया और अपनी छोटी पुत्री हरखाबाई, जिसका एक नाम जोधाबाई है, उसका विवाह अकबर से करके उसके साथ अपनी संधि को सुदृढ़ किया और जैसलमेर और बीकानेर के राजाओं ने भी अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए अकबर मुगल साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक था, ये कथन किसका है? तो उत्तर है स्टैनले लेनपोल का। दोस्तों स्टैनले लेनपोल के अनुसार अकबर भारत के शासकों में सर्वोत्तम था। वो साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक और व्यवस्थापक था। उसका साम्राज्य mughal kaal का स्वर्ण युग था। मजहर जारी करने का वर्ष क्या था? तो उत्तर है पंद्रह सौ उन्यासी में अकबर ने धार्मिक चर्चा और विचार विमर्श के लिए दो जो है पहले तो एक इबादत खाने का निर्माण करवाया और अकबर ने सभी धार्मिक मामलों को अपने हाथों में लेने के लिए पंद्रह सौ उन्यासी में मजहरनामा जारी कराया, जिसने उसे धर्म के मामलों में सर्वोच्च बना दिया।
अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर अपने युग का संतान और पिता दोनों था, ये कथन किसका है? तो डॉक्टर आर पी त्रिपाठी का। दोस्तों, डॉक्टर आर पी त्रिपाठी के अनुसार अपने युग का संतान और पिता दोनों ही था अकबर। अगला प्रश्न है, अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी के इबादत खाना को गैर मुस्लिम विद्वानों के लिए कब खोला गया? तो 1578 में। आप जान लीजिए दोस्तों, अकबर ने फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना बनवाया था। पहले तो इसमें मुस्लिम जो आचार्य और विद्वान थे उनको शामिल किया गया, लेकिन 1578 ईस्वी में इसे गैर मुस्लिम विद्वानों के लिए भी खोल दिया गया था। अगला प्रश्न है, अकबर, शाहजहां, औरंगजेब और बहादुर शाह जफर में अमीरुल मोमिनीन की मोमिनीन की उपाधि किसने धारण की थी? तो उत्तर है दोस्तों अकबर ने। अकबर ने जो है अमीरुल मोमिनीन की उपाधि धारण की थी। आप जान लीजिए पंद्रह को शेख अब्दुल नबी काजी जलालुद्दीन, शेख मुबारक, अब्दुल्ला सुल्तानपुरी सरीखे कुछ उलेमाओं ने एक फतवा जारी किया और इस फतवे में अकबर को इमाम आदिल, सुल्तानुल इस्लाम, अमीरुल मोमिनीन और जिल्ले अल्लाह घोषित किया। अगला प्रश्न है दोस्तों, बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर और बरार में से अकबर ने सबसे पहले आक्रमण कहाँ किया था? तो उत्तर है अहमदनगर पर। अकबर ने पंद्रह सौ इक्यानवे में दक्षिण राज्यों के शासकों के पास संदेश भेजा कि उसकी अधीनता स्वीकार कर लें। खानदेश मुगलों की सीमा से सबसे नज़दीक था, उसने मुगल आधिपत्य स्वीकार कर लिया, लेकिन अन्य राज्यों ने स्वीकार नहीं किया। और 1601 में अकबर ने असीरगढ़ के किले को जीत लिया, ये उसका अंतिम आक्रमण था। और दोस्तों असीरगढ़ के बारे में कहा जाता है कि इस किले को अकबर ने सोने की कुंजियों से खोला था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर ने असीरगढ़ किले को जीता था 1601 में। और देखिए खानदेश, असीरगढ़ और अहमदनगर में से अकबर के जीवन की अंतिम विजय कौन थी? तो ये थी असीरगढ़ की विजय। और आप जान लीजिए अकबर ने दक्षिण भारत के जो है अहमदनगर राज्य पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, 1580-81 में अकबर के सम्मुख सर्वाधिक बड़ा संकट क्या था? तो असंतुष्ट अमीरों और अधिकारियों द्वारा अकबर के सौतेले भाई मिर्जा हाकिम को अपना शासक घोषित करना, ये अकबर के सामने सबसे बड़ा संकट था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अबुल फजल, बदायूनी, निजामुद्दीन अहमद और अब्दुल हमीद लाहौरी में से अकबर का समकालीन कौन नहीं था? तो उत्तर है अब्दुल हमीद लाहौरी। दोस्तों ये अकबर का समकालीन नहीं था। आप जान लीजिए अब्दुल हमीद लाहौरी ये बादशाह शाहजहां का समकालीन था।
अगला प्रश्न है, हमीदा बानू बेगम किसकी पत्नी थी? तो हुमायूं की। अकबर की माँ कौन थी? हमीदा बानू बेगम दोस्तों अकबर की माँ थी। आप जान लीजिए कि हिंदाल के गुरु मीर अली अकबर जामी की पुत्री हमीदा बानू बेगम से हुमायूं का विवाह हुआ और ये अकबर की माँ थी। अमरकोट में 15 अक्टूबर 1542 को अकबर का जन्म हुआ और हुमायूं का जन्म माहम सुल्तान के गर्भ से हुआ था। कामरान और अस्करी का जन्म गुलरुख बेगम से और हिंदाल का जन्म दिलदार अगाची के गर्भ से हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए अकबर ने फतेहपुर सीकरी की स्थापना की थी किसके लिए? तो शेख सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से सलीम के जन्म की घटना के स्मरणार्थ जो है अकबर ने फतेहपुर सीकरी की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिटी ऑफ विक्ट्री किसे कहा जाता है? तो उत्तर है city of victory Fatehpur Sikri को कहा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, विजय शहर जो है विजय का शहर या city of victory Fatehpur Sikri को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? तो ये फतेहपुर सीकरी में है। और देखिए तुर्की सुल्ताना के महल को स्थापत्य कला का मोती किसने कहा है? तो पर्सी ब्राउन ने। दोस्तों प्रसिद्ध इतिहासकार पर्सी ब्राउन ने जो है तुर्की सुल्ताना के महल को स्थापत्य कला का मोती कहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि माहम अनगा, सुल्तान बेगम, ओजी अनगा और कोकी अनगा में से mughal kaal की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो ये थी माहम अनगा। दोस्तों अकबर की धाय माँ माहम अनगा mughal kaal की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री थी और इतिहासकारों ने इस काल यानी 1560 से 1564 को पर्दा शासन या स्त्री शासन कहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मुस्लिम काल में दिल्ली के तख्त काल तख्त पर बैठने वाला और विक्रमादित्य की उपाधि धारण करने वाला एकमात्र हिंदू राजा कौन था? तो ये था हेमू। हेमू अथवा हेमराज मध्य युग के इतिहास में एक विशेष स्थान रखता है। तत्कालीन स्रोतों से पता चलता है कि हेमू वैश्य था और रेवाड़ी के बाजार में नमक बेचता था। इस्लाम शाह ने उसे अपनी सेवा में लिया था और आदिल शाह के समय उसका सम्मान और पद बढ़ा। आदिल शाह ने उसकी सैनिक प्रतिभा से संतुष्ट होकर उसे अपना वजीर और सेनापति बना लिया और आदिल शाह की तरफ से उसने 24 युद्धों में भाग लिया, जिनमें से उसने 22 युद्धों में सफलता प्राप्त की। दिल्ली पर अधिकार करने के बाद उसने विक्रमादित्य के नाम से अपने को स्वतंत्र शासक घोषित किया था और अकबर के शासनकाल में 5 नवंबर 1556 को पानीपत के द्वितीय युद्ध में हेमू का मुगलों से मुकाबला हुआ। हेमू पराजित हुआ और पकड़ा गया। बैरम खां ने उसका सिर काट दिया और उसकी मृत्यु हो गई।
अगला प्रश्न है दोस्तों, 1556 में दिल्ली को खोने वाला हिंदू शासक कौन था? तो ये था हेमू यानी हेमचंद्र विक्रमादित्य। पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? 5 नवंबर 1556 को पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था। अगला प्रश्न है, अकबर को राजपूतों की स्वतंत्रता का प्रथम विजेता किसने कहा था? तो कर्नल टाड ने। दोस्तों, इतिहासकार कर्नल टाड ने अकबर को राजपूतों की स्वतंत्रता का प्रथम विजेता कहा है। कर्नल टाड ने उदय सिंह के बारे में कहा है कि मेवाड़ के लिए ये कितना अच्छा होता यदि वहाँ का इतिहास अपने राजाओं की सूची में उदय सिंह का नाम भी अंकित न करता। तो अकबर को राजपूतों की स्वतंत्रता का प्रथम विजेता कर्नल टाड ने कहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बीरबल, रहीम, बैजू बावरा और टोडरमल में से अकबर के नवरत्नों में कौन शामिल नहीं था? तो बैजू बावरा। दोस्तों, बैजू बावरा अकबर के नवरत्नों में शामिल नहीं था। बैजू बावरा अकबर के समय का संगीतज्ञ था, लेकिन दरबार से संबंधित नहीं था। तानसेन अकबर के समय का सबसे महत्वपूर्ण और सर्वश्रेष्ठ संगीत संगीतज्ञ था। अबुल फजल के अनुसार पिछले हजार वर्षों में भारत में तानसेन जैसा संगीतज्ञ पैदा नहीं हुआ था। अकबर के नवरत्नों में अबुल फजल, फैजी, तानसेन, राजा बीरबल, राजा टोडरमल, राजा मानसिंह, अब्दुल रहीम खान खाना, फकीर अजियोदीन और मुल्ला दो प्याजा थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजपूतों के साथ मेल मिलाप की नीति अपनाने में अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो ये था मुगल साम्राज्य को और अधिक शक्तिशाली बनाना। राजपूत राजाओं को अकबर ने जागीरें दी, अपनी पैतृक जागीर पर भी शासन करने के अधिकार दिए, जबकि राजपूतों के अलावा अन्य अमीरों के साथ ऐसा नहीं था। अकबर की राजपूत नीति दमन और समझौते पर आधारित थी। अगला प्रश्न है, अकबर की राजपूत नीति आधारित थी किस पर? तो दमन और समझौते पर। उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में अकबर की अत्यधिक महत्वपूर्ण विजय क्या थी? तो ये थी कांधार विजय। दोस्तों, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में अकबर की अत्यधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि कांधार विजय पंद्रह सौ पंचानवे थी। और अगर सामरिक दृष्टि से देखा जाए तो कांधार काबुल की रक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण था और कांधार का किला उस क्षेत्र के सबसे मजबूत किलों में जाना जाता था। उसमें जलापूर्ति की बहुत अच्छी व्यवस्था थी। काबुल और हेरात को जाने वाली सड़कों के मिलन स्थल पर स्थित कांधार से पूरे अफगानिस्तान पर निगाह रखी जा सकती थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, बीरबल, अब्दुल रहीम, राजा भगवान दास और राजा मानसिंह में से अकबर के दरबार का विख्यात हिंदी कवि कौन था? तो ये थे अब्दुल रहीम खान खाना। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर ने फरजंद की उपाधि किसे दी थी? तो राजा मानसिंह को। दोस्तों आप जान लीजिए कि राजा मानसिंह ने आम्बेर यानी आमेर जयपुर के कछवाहा राजपूत राजा के रूप में अकबर के नवरत्नों में से शामिल थे। अकबर ने इन्हें फरजंद यानी पुत्र की उपाधि धारण दी थी।
अगला प्रश्न है, अकबर ने जगत गुरु की उपाधि किसे दी थी? तो हरिविजय सूरी को। हरिविजय सूरी ही वह जैन साधु था जो अकबर के दरबार में कुछ वर्ष तक रहा, जिसे जगत गुरु की उपाधि से सम्मानित किया गया। पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने इन जैनाचार्य को जैन सिद्धांतों को समझने की इच्छा से बुलाया था और इनकी विद्वता, चिंतन और विनम्रता से प्रभावित होकर अकबर ने कुछ दिनों के लिए मांस भक्षण बंद कर दिया और पशु पक्षियों के वध पर भी रोक लगा दी थी। अगला प्रश्न है, बाबर, शेरशाह, अकबर और हुमायूं में से मनसबदारी प्रणाली किसने प्रारंभ करवाई? तो सही उत्तर है दोस्तों, अकबर ने मनसबदारी प्रणाली प्रारंभ करवाई थी और मनसबदार शब्द पदाधिकारी के लिए प्रयुक्त होता था। इस पूरी व्यवस्था को मनसबदारी कहा जाता था। mughal kaal में मनसबदारी व्यवस्था का प्रारंभ अकबर ने किया था और ये मंगोलों की दशमलव प्रणाली पर आधारित थी। इसका मूल चंगेज खां की व्यवस्था में देखा जा सकता था। अगला प्रश्न है, बाबर, हुमायूं, शाहजहां और अकबर में से तुलसीदास किसके समकालीन थे? तो उत्तर है तुलसीदास दोस्तों जो है अकबर के समकालीन थे। तुलसीदास का जन्म सोलहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में बांदा में हुआ था। ये अकबर के समकालीन थे और सिखों के गुरु रामदास भी अकबर के समकालीन थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, सुलह ए कुल की धारणा किस पर आधारित थी? तो वहदतुल वजूद के सिद्धांत पर सुलह कुल की धारणा आधारित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकबर, जहांगीर, जैनुलाब्दीन और औरंगजेब में से राम सीता के अंकन से युक्त सिक्के किसने चलाए थे? तो राम सीता युक्त आकृतियों और राम सिय देवनागरी लिख से युक्त सिक्के अकबर ने चलाए थे। जिस मुगल सम्राट के शासनकाल के अंतिम वर्षों में वतन जागीर की अवधारणा अस्तित्व में आई, तो अकबर के समयकाल में। किस मुगल सम्राट ने कश्मीर के श्रीनगर में दीपावली मनाई? तो अकबर ने दोस्तों कश्मीर के श्रीनगर में दीपावली मनाई थी। अगला प्रश्न है कि भारत और उज्बेकिस्तान के उन दो बादशाहों के नाम जो हिंदू कोह या हिंदू कुश को दोनों साम्राज्यों की सीमा तय करने पर सहमत हुए, तो उत्तर है अकबर और अब्दुल्ला खां उज्बेक। ये दो बादशाह थे जो हिंदू कोह यानी हिंदुकुश को भारत और उज्बेकिस्तान की सीमा तय करने पर सहमत हुए थे। अगला प्रश्न है, जिसने धाय कुल के साथ अपने संबंध को परिभाषित करने के संदर्भ में ये वाक्य कहा, मेरे और अजीज के बीच दूध की नदी है जिसे मैं पार नहीं कर सकता, तो ये अकबर का कथन है। अगला प्रश्न है, वह मुगल सम्राट जिसने अपने पुस्तकालय का एक भाग हरम में रखा था, जहां हरम की महिलाएं उसके सोने से पहले उसे पुस्तकें पढ़कर सुनाती थीं, तो ये अकबर के समयकाल में।
अगला प्रश्न है दोस्तों, बाबर, हुमायूं, अकबर और जहांगीर में से सबसे पहले तुलादान को, जो हिंदुओं का तुलाभार समारोह था, स्वीकार किया था। तो अकबर ने दोस्तों तुलादान या तुलाभार समारोह को स्वीकार किया था। दोस्तों अकबर ने व्यक्तिगत रूप से कुछ प्रथाओं को मनाया। उसने झरोखा दर्शन और तुलादान की शुरुआत की और एक जैसा हिंदुओं और मुसलमानों के सभी त्योहारों को मनाया। उसने गाय का मांस खाना बंद कर दिया, 24 घंटे अपने महल में दीप प्रज्वलित करके रखा, शिकार पर जाना बंद कर दिया और पक्षियों की अनावश्यक हत्या रोकने की कोशिश की और सभी धर्मों को समान संरक्षण भी दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत और उज्बेकिस्तान के दो शासक जो मक्का और मदीना के पवित्र क्षेत्रों की ओर जाने वाले रास्तों को विजित करने के लिए सहमत हुए थे, तो ये थे अकबर और अब्दुल्ला खां उज्बेक। अगला प्रश्न है, अकबर के दरबार के प्रसिद्ध ज्योतिर्विद का नाम जिसने एक ज्योतिष संबंधी ग्रंथ ताजिक नीलकंठी लिखा था, तो ये थे नीलकंठ। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है झरोखा दर्शन अकबर द्वारा शुरू की गई एक नई प्रथा थी। इसका उद्देश्य शासक और उसकी प्रजा के बीच व्यक्तिगत संबंध स्थापित करना था। कारण है कि जैसे जैसे अकबर की प्रतिष्ठा बढ़ी, कुछ लोगों ने ये नियम बना लिया कि जब तक बादशाह का दर्शन न हो जाए वे कुछ भी न खाएंगे या न पिएंगे। तो ए सही है लेकिन आर गलत है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अबुल फजल ने अकबर को किससे संबंधित बताया है? तो आदम पैगंबर की वंश परंपरा से संबंधित बताया है अबुल फजल ने। दाग और चेहरा मुगल सैन्य प्रशासन में प्रारंभ हुए कब से? तो अकबर के समय से। और देखिए दोस्तों, हल्दी घाटी के युद्ध में मेवाड़ के अधिपति महाराणा प्रताप को मुगल सेना ने पराजित किया और मुगल सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो उत्तर है दोस्तों, मुगल सेना के द्वारा जब हल्दी घाटी के युद्ध में राणा प्रताप पराजित हुए थे तो उस युद्ध का नेतृत्व राजा मानसिंह कर रहा था। अगला प्रश्न है दोस्तों, मुगल बादशाहों बाबर, अकबर, जहांगीर और औरंगजेब में से जिसने बूढ़ी औरतों के नौजवानों से विवाह को अस्वीकृत करते हुए कहा ये सभी प्रकार की शालीनता के विरुद्ध है, तो ये अकबर ने कहा था। अकबर कालीन घटनाओं का सही सुमेलन आइए देख लेते हैं लास्ट में। देखिए, मेड़ता को हस्तगत करना ये पंद्रह सौ बासठ में, असीरगढ़ का घेराव सोलह सौ एक में, गोंडवाना की विजय पंद्रह सौ चौंसठ में और अकबर द्वारा ओडिशा की विजय पंद्रह सौ बानवे में हुई थी। तो याद रखिएगा ये अकबर कालीन घटनाओं का सही क्रम था। और कुछ प्रश्न अकबर से जो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं कि अकबर ने मनसब प्रणाली की स्थापना कब की थी, तो याद रखिएगा दोस्तों 1575 में। दोस्तों अकबर ने मनसबदारी या मनसब प्रणाली की स्थापना 1575 में की थी। इसके अलावा अकबर ने अपनी धार्मिक नीति के तहत पंद्रह में तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति की थी। 1573 में इसने फतेहपुर सीकरी में एक इबादत खाना बनवाने की आज्ञा दी, जो 1575 में बनकर तैयार हुआ। पंद्रह वर्ष जो है इम्पोर्टेंट है, दीन ए इलाही की घोषणा की थी। तो याद रखिएगा ये जो पंद्रह तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति, 1575 में इबादत खाना बना और 1582 में दीन ए इलाही जो है दोस्तों आप जान लीजिए दीन ए इलाही धर्म की शुरुआत 1582 में हुई थी। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है ये चार डेट आप जरूर याद रखिएगा। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, तीर्थ यात्रा कर, तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति जो है अकबर ने पंद्रह में किया था। दूसरा है जजिया, जजिया कर की समाप्ति, जजिया समाप्ति यहाँ पर ये बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, पंद्रह में जजिया कर की समाप्ति। इबादत खाना जो फतेहपुर सीकरी का इबादत खाना का निर्माण था ये 1575 में हुआ था। और एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो बार बार पूछा जाता है, दीन ए इलाही, दीन ए इलाही की स्थापना अकबर ने कब की थी? तो पंद्रह में। और ये जो है घटनाओं का सही क्रम भी पूछा जाता है, तो इस तरह से ये महत्वपूर्ण घटनाएं जो अकबर से संबंधित हैं उनका सही क्रम भी आप बता सकते हैं। इसके अलावा महजर जो है धार्मिक नीतियों में सर्वोच्च सत्ता हासिल करने के लिए महजर पंद्रह में अकबर द्वारा जारी किया गया था। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो madhyakalin bharat के अंतर्गत मुगलकालीन भारत से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।